वहीं अफजर गढ़ में मामा भांजे के रिष्टे को तार-तार करने वाला मामला सामने आया है। दरसल यहां मामला काला गढ़ से सटे गाओं हिदायत पूर टांडा का है जहां एक भांजे ने अपने साथियों समेथ पुरानी रंजुष के चलते हेद पर गए सगे मामा की गोली मार कर हत्या कर दी। आपको पता दे कि इस घटना को अंजाम देने के बाद आरोपी भांजे और उनके साथ ही मौके से फरार हो गए। के शौक को पोस्ट मार्टम के लिए भीज़ा। वहीं जानकारी के अनुजार पुलिस ने खटना के कुछ घंटे बाद ही दो नामजद आरोपियों को गिरफतार करके नियाले में प्रस्तूत करने का दावा किया है। अफजलगड से विरेंद्र अगरवाल के खास रिपोर्ट। अगवत काना है कि आज जनल 6624 को कराम हिदायत को टांडा थाना आपजलगड में भांज़ों ने अपने साथिंग साथ मिलकर अपने सगे मामा नसीम और बावू उम्र 50 वर्षी गोली मारगात्या कर दी है। इस तुसना पर पुलीस तत्काल मौके पर पहुँची है, टैट वर्षी को कभजे में लेकर पोस्ट प्रॉडम के ले बेजा जा रहा है। परेजनों से तरीर प्राफ्ट कर अफ़ायर पंजीकरण की कारवाई की जा रही है। सीगरी अभिक्तों को गिरफतार कर विदे कारवाई की जाए।